अस्सलाम वालेकुम। आज मेरा टॉपिक का नाम है Male Reproductive System, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। आज हम इसको MDCAT के लिहाज से देखते हैं कौन कौन से पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो एज ए एम सी क्यूज़ के तौर पे आ सकते हैं। Male Reproductive System दो जेनिटेलिया से मिलकर बनता है। पहला जेनिटेलिया होता है एक्सटर्नल जेनिटेलिया और दूसरा होता है इंटरनल जेनिटेलिया। एक्सटर्नल जेनिटेलिया में सबसे पहले नाम आता है टेस्टिस। टेस्टिस क्या है? मेल के गोनेड्स हैं। अगर देखा जाए तादाद में टू इन नंबर है। सिचुएटेड होते हैं कहाँ मौजूद है? आउटसाइड the abdomen होते हैं। ये ओवल शेप ऑर्गन्स हैं और इवन के इवन इसका साइज इक्वल होता है ओलिव सीड, ओलिव के सीड के इक्वल इसका साइज होता है। और जो टेस्टिस है ये पैक्ड होती है इनसाइड the sac, एक छोटे से पैकेट में होती है जो कि स्किन पाउच है जिसका नाम क्या स्क्रोटम है। ये स्किन पाउच स्क्रोटम का बहुत बड़ा काम है क्लाइमेट को कंट्रोल करना। मतलब कि ये जो टेस्टिस का टेम्परेचर है ये कूलर करके ठंडा करके रखती है as compare to body temperature. मतलब टेस्टिस का जो टेम्परेचर वो पैंतीस होता है और हमारे बॉडी का ऑप्टिमल टेम्परेचर कितना सैंतीस है। अब पैंतीस टेम्परेचर इतना इंपॉर्टेंट है कि टेस्टिस के अंदर स्पर्मेटोजेनेसिस हो सके, मतलब कि प्रोडक्शन ऑफ स्पर्म हो सके। तो प्रोडक्शन ऑफ स्पर्म के लिए पैंतीस सेंटीग्रेड करना क्लाइमेट कंट्रोल सिस्टम का काम है, जिसका नाम क्या बेटा स्क्रोटम है, जो कि स्पर्मेटोजेनेसिस के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं फॉर एग्जांपल एक टेस्टिस को अगर देखा जाए उसको हम डिवाइड करते हैं, एक टेस्टिस के अंदर दो सौ पचास से लेके तीन सौ लोब्यूल्स होते हैं, छोटे छोटे खाने बने होते हैं। एक जो लोब्यूल है उसके पास एक से लेके चार टाइटली कॉइल सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है। मतलब एक टेस्टिस के अंदर कितने लोब्यूल्स हैं? ढाई सौ से लेकर तीन सौ तक है और एक लोब्यूल्स के अंदर एक से लेकर चार टाइटली कॉइल के सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है। ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल ऐसी नाली है जो कि साइट ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस है, जहां पे स्पर्म्स की प्रोडक्शन होती है एपिथेलियम या जर्मिनल सेल से, और ये सारे एपिथेलियम या जर्मिनल सेल से जो स्पर्म बनते हैं इस प्रोसेस का नाम स्पर्मेटोजेनेसिस है। और कहां पर होती है? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर। अब बात करते हैं टेस्टिस के अंदर जो दो सेल्स हैं, एक का नाम सर्टोली सेल है, एक का नाम इंटरस्टिशियल सेल है। सर्टोली सेल होता है सेमिनिफेरस ट्यूब के इन बिटवीन, मतलब ये अंदर नहीं होता है, इन बिटवीन होता है, साइडों पर होता है। जो अंदर मौजूद है इन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल आप उसको कह सकते हैं इंटरस्टिशियल सेल, या दूसरा नाम है लीडिंग सेल भी कह सकते हैं। सर्टोली सेल सेक्स हार्मोन बनाता है जिसका नाम टेस्टोस्टेरोन है, और टेस्टोस्टेरोन का एक ही काम है सेक्स कैरेक्टरिस्टिक्स को कंट्रोल करना मेल की। और इवन के इवन इंटरस्टिशियल सेल प्रोड्यूस करता है लिक्विड मीडियम, नरिशमेंट करता है और प्रोटेक्शन देता है किसको बेटा? स्पर्म्स को देता है। ये दो तरह के आपको सेल नजर आते हैं टेस्टिस के अंदर। पीनस आपको पता है एक्सटर्नल जेनिटेलिया कॉप्युलेटरी ऑर्गन है। फीमेल के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करने के दौरान हम पीनस को यूज करते हैं, जो कि ट्रांसफर स्पर्म करता है इनटू the female, मतलब कि फीमेल के अंदर कॉप्युलेशन या इंटरकोर्स करने के लिए जो कॉप्युलेटरी ऑर्गन है मेल का वो पीनस है।
पीनस करके देखा जाए इसके ऊपर लूज इलास्टिक स्किन होती है। ये इतनी नरम और इलास्टिक स्किन होती है जिसकी वजह से जो पीनस का साइज है वो चेंज हो सकता है। मतलब कि कभी वो इरेक्शन की फॉर्म में आ जाता है, कभी वो रिलैक्स की फॉर्म में। अब इरेक्शन कब होता है पीनस की? जब मेरे बच्चे पीनस के अंदर जो टिश्यूज हैं वो ब्लड से फिल हो जाए, मतलब जब ब्लड आ जाता है टिश्यूज के अंदर तो पीनस किस फॉर्म में आ जाता है? इरेक्शन फॉर्म में आ जाता है। तो इरेक्शन किसकी वजह से होता है आपको याद होना चाहिए, ब्लड के फिलिंग होना, ब्लड का आ जाना टिश्यूज के अंदर, पीनस के टिश्यूज के अंदर, तो जो पीनस वो क्या किस फॉर्म में आ जाता है बेटा? इरेक्शन की फॉर्म में आ जाता है। अब चलते हैं अगला इंटरनल जेनिटेलिया जिसका नाम है एसेसरी डक्ट्स। अब एसेसरी डक्ट में सबसे पहले जो नाली आती है वाजा एफरेंशिया है, फिर एपिडिडिमिस है, फिर वास डेफरेंस है, इजैक्यूलेटरी डक्ट है और लास्ट में आती है यूरिथ्रा। ये पांच नाली हैं जो आपने वन बाय वन करके मेन मेन पॉइंट याद रखने हैं। वाजा एफरेंशिया सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के बाद ये आती है, मतलब जितनी भी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल कंबाइंड टुगेदर होती है फिर दस से बीस ट्यूब्यूल बनती है, उनका नाम वाजा एफरेंशिया है। ये वाजा एफरेंशिया का काम क्या है? स्पर्म को पकड़ना, वाजा एफरेंशिया और एपिडिडिमिस में ले जाना, मतलब स्पर्म को लेकर जाना, वाजा एफरेंशिया से एपिडिडिमिस के अंदर छोड़ना, या सॉरी सेमिनिफेरस से पकड़ के एपिडिडिमिस में लेकर आना, किसका काम है? वाजा एफरेंशिया का। एपिडिडिमिस इसके बाद आती है जो लॉन्ग कॉइल ट्यूब्स होती है, ये प्रेजेंट होती है टेस्टिस के बैक साइड पे, मतलब बाहर निकल आती है ना, जब बाहर आ गई तो एपिडिडिमिस है। इतनी ज्यादा कॉइल्ड होती है कि अगर आप इसको अनकॉइल करें ना तो छह मीटर या बीस फीट की ये नाली है, मतलब इतनी बड़ी नाली है कि सिक्स मीटर कह लेंगे या बीस फीट की नाली है अगर आप इसको अनकॉइल करते हैं। ये सबसे मेन एक नाली कहा जाता है क्योंकि टेम्परेरी स्टोर करना स्पर्म को, स्पर्म यहाँ पे मैच्योर होता है और स्पर्म के अंदर खासियत आती है, वो स्विम भी कर सकता है। ये एबिलिटी किसके अंदर आती है? एपिडिडिमिस के पास आती है, ठीक है। ये वो पार्ट है नाली का। वास डेफरेंस कह लें, डक्टस डेफरेंस कह लें, स्पर्म डक्ट कह लें, ये तीन नाम है इस नाली के। ये मस्कुलर ट्यूब है, पीछे मैंने ये नाम नहीं लिखा है, मस्कुलर लॉन्ग ट्यूब, और जो कि एपिडिडिमिस से निकल के पेल्विक कैविटी कैविटी तक फैली है, उसका नाम क्या है? वास डेफरेंस है। इजैक्यूलेटरी डक्ट, अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इजैक्यूलेटरी डक्ट कब कहते हैं? जब दो वास डेफरेंस, दो सेमिनल वेसिकल, मतलब दो ग्लैंड्स और दो वास डेफरेंस जब आपस में कंबाइन होते हैं तो याद रखना इजैक्यूलेटरी डक्ट बनती है। मतलब इजैक्यूलेटरी डक्ट कब बनती है? दो वास डेफरेंस और सेमिनल वेसिकल जब दो आपस में मिलते ज्वाइन होने के बाद क्या बनती है? इजैक्यूलेटरी डक्ट, जो लास्ट में ओपन हो जाती है यूरिथ्रा के अंदर। ये चार जो मैंने आपको बताई है ना, ये प्योर रिप्रोडक्टिव नाली है। अगली जो सी है उसका नाम यूरिथ्रा है, जिसको यूरिनोजेनिटल ट्रैक का नाम दिया जाता है या यूरिनोजेनिटल डक्ट कहते हैं। यहां से यूरिन भी जाता है और स्पर्म भी जाता है, मतलब ये terminal portion of the male duct system है, आखिरी पार्ट है, मेल का आखिरी टर्मिनल पोर्शन है, जिसका काम है यूरिन को भी लेके जाना, स्पर्म को भी लेके जाना, जो कि ओपन होती है आउटसाइड बाय एक्सटर्नल ओरिफाइस, जो कि बाय सुराख से ओपन होती है पीनस के, और उस सुराख का नाम क्या है? ओरिफाइस। इस पूरे पीनस के अंदर जो नाली मौजूद है जहां से यूरिन और स्पर्म दोनों आते हैं, उसका नाम क्या है बेटा? यूरिथ्रा है। अब पांच नालियां मैंने बता दी हैं। अब पांचों नालियों के साथ जो ग्लैंड्स हैं वो एक्सेसरी ग्लैंड्स हैं। एक नाम सेमिनल वेसिकल है, प्रोस्टेट ग्लैंड है और बल्बो यूरिथ्रल ग्लैंड है। बड़े बड़े मेन पॉइंट, सेमिनल वेसिकल दो होते हैं पेयर की फॉर्म में, प्रोस्टेट ग्लैंड एक होता है, bulbo urethral gland Cowper gland भी कहलाता है, ये भी टू इन नंबर है। साइज के लिहाज से ये सैक एक छोटे से पैकेट की तरह होती है, सैक लाइक पाउच होता है। प्रोस्टेट वॉलनट एक अखरोट के साइज जितना होता है, बल्बो यूरिथ्रल एक पी मटर के दाने जितना होता है। सेमिनल वेसिकल अटैच होता है vas deferens near the base of the bladder, vas deferens के साथ जुड़ा है, ये याद रखना है, वास डेफरेंस के साथ अटैच है, कहाँ पे? Base of the bladder. Prostate gland located है below the urinary bladder, urinary bladder के नीचे, जो नीचे मौजूद होता है both side of urethra, urethra के दोनों साइड पर यूरिनरी ब्लैडर के नीचे है प्रोस्टेट ग्लैंड है। जो बल्ब यूरिथ्रा है ये लोकेटेड होता है on the side of urethra, जो यूरिथ्रा के साइड पर मौजूद होता है प्रोस्टेट, इससे नीचे प्रोस्टेट ग्लैंड के नीचे यूरिथ्रा के साइड पर, ये कहाँ पे है? बिलो the urinary bladder है, ठीक है, ये आपने याद रखना है। सेमिनल वेसिकल या सेमिनल ग्लैंड ये प्रोवाइड करता है शुगर रिच फ्लूइड, ये शुगर वाले एक पानी देता है जिससे एनर्जी मिलती है स्पर्म को और मूव करना शुरू करता है, मतलब कि स्पर्म की मूवमेंट में इसका रोल है। प्रोस्टेट ग्लैंड ये ऐड करता है फ्लूइड, ये और पानी देता है जो कि स्पर्म की नरिशमेंट प्रोटेक्शन, मतलब प्रोटेक्शन और नरिशमेंट करना प्रोस्टेट ग्लैंड का काम है। बल्ब यूरिथ्रल, और भाई ये स्लिपरी बनाता है फ्लूइड, स्लिपरी फ्लूइड बनाता है, क्लियर स्लिपरी फ्लूइड, और ये स्लिपरी फ्लूइड क्या करता है? उन नालियों को लुब्रिकेट करता है, नरम करता है और न्यूट्रलाइज करना एसिडिटी इन यूरिथ्रा, तो यूरिथ्रा के अंदर तजाबियत को ख़त्म करना, नरम करना नालियों को स्लिपरी फ्लूइड की मदद से होता है, और वो कौन बनाता है बेटा? बल्बो यूरिथ्रल बनाता है। ये बड़े बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपने याद रखने हैं। और सबसे मेन पॉइंट ये भी बता दूं, सीमन क्या होता है? सीमन जब आ, मेल का निकलता है सारा का सारा वाइट मटीरियल कह लें या स्पर्म जो बाहर निकलते हैं, उसमें लिक्विड और स्पर्म होता है। लिक्विड नाइन्टी परसेंट होता है और स्पर्म टेन परसेंट होता है। एक जो सीमन है, एक इजैक्यूलेशन है, उसमें टोटल जो सीमन होता है दो से पाँच एम एल होता है, मतलब दो से पाँच एम एल एक इजैक्यूलेशन से निकलता है। और उसके अंदर स्पर्म कितने होते हैं? बीस से लेके एक सौ पचास मिलियन स्पर्म होते हैं एक एम एल के अंदर। मतलब कितना एम एल निकला है सीमन का? दो से पाँच, और एक एम एल में कितना होता है? बीस से लेके एक सौ एक सौ पचास तक होता है। मतलब अगर दो एम एल होगा तो आप मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इतने स्पर्म्स होते हैं एक इजैक्यूलेशन के अंदर। और एक इजैक्यूलेशन में सीमन कितना होता है? दो से लेके पाँच एम एल होता है। तो ये बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक था जिसका नाम क्या है? मेल रिप्रोडक्टिव मैंने स्ट्रक्चर पढ़ाया, जिसमें सारे सारे मेन जो पॉइंट है ग्रीन रेड कलर के जो मैंने शो किए हैं, ये बेसिकली क्या है, एक एम सी क्यूज है।
और ये जितने जितने मेन पॉइंट है इन्हीं से अगर देखा जाए कोई ना कोई एम सी क्यू बन के आता है। कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं है जो कि मेरे बच्चे मैंने आपके सारे बोर्ड के लिहाज से बाहर से दिया हो, सारे बोर्ड को मर्ज करके ये टॉपिक बना है। इस तरह के अगर और लेक्चर लेने हैं तो बेटा आप यूट्यूब के अंदर मेरा नंबर भी है, कॉन्टैक्ट नंबर भी है, आप वहाँ से मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं और ये जो कि ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं, जिससे रेगुलर बेस के ऊपर आपके पास नोट्स भी आएंगे और सारे के सारे लेक्चर भी आएंगे। ये एक एक पॉइंट बहुत ज़्यादा बेटा इंपॉर्टेंट है। मैं ज़रा सा आपको एक टच बताता चलूँ, ज़रा सा और एज बताता चलूँ कि मेल के अंदर ना, मेल के अंदर हाइपोथैलेमस से ना गोनेडोट्रोफिन या रिलीजिंग हार्मोन निकलता है, गोनेडोट्रोफिन रिलीजिंग हार्मोन, और ये जाता है एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से, और वो एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड दो हार्मोन निकालता है, एक है फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन और एक है luteinizing hormone. Anterior pituitary gland से चला जाता है टेस्टिस के अंदर, टेस्टिस में मौजूद है लीडिंग सेल जिसको इंटरस्टिशियल सेल कहते हैं, और एल एच इसको जाके कहता है भाईजान हार्मोन निकाल दे, ये टेस्टोस्टेरोन निकालता है, ठीक है। टेस्टोस्टेरोन की मदद से स्पर्मेटोजेनेसिस होती है। एफ एस एच जाता है टेस्टिस के अंदर, सर्टोली सेल को कहता है भाईजान तू भी स्पर्मेटोजेनेसिस में मदद दे, तो ये भी स्पर्मेटोजेनेसिस में मदद देता है। टेस्टोस्टेरोन जैसे निकल आता है ये वापस जाता है नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म से। टेस्टोस्टेरोन जब निकल आता है ये पिट्यूटरी ग्लैंड को कहता है इसको निकालना बंद कर दो, हाइपोथैलेमस को कहता है इसको निकालना बंद कर दो। सर्टोली सेल से एक हार्मोन निकलता है इनहिबिन, जब ये निकल आता है स्पर्मेटोजेनेसिस स्टार्ट हो जाती है तो सर्टोली सेल इनहिबिन निकालता है, जो जाके कहता है भाई स्पर्मेटोजेनेसिस स्टार्ट हो चुका है तो एफ एस एच को निकलना रोक दे। ये जो फीडबैक मैकेनिज्म है कौन सा वाला बेटा, नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म जो मैंने आपके सामने एक्सप्लेन किया, ये सारा कौन सा नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म। तो टेस्टोस्टेरोन इसकी सिक्रीशन इसकी सिक्रीशन को रोकेगा, इनहिबिन एफ एस एच की सिक्रीशन को रोक देता है। अब आते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस। स्पर्मेटोजेनेसिस में क्या होता है, प्राइमोडियल जर्म सेल है टेस्टिस के अंदर माइटोटिक डिवीजन होती है और वह बन जाते हैं स्पर्मेटोगोनियल स्टेम सेल बन जाते हैं, ठीक है। स्पर्मेटोगोनियल स्टेम सेल क्या कहता है, माइटोटिक डिवीजन करता है, बाद में स्पर्मेटोगोनियम बन जाता है। स्पर्मेटोगोनियम बाद में माइटोटिक डिवीजन करता है और प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बन जाता है। मतलब प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट को बनने के लिए पीछे तीन माइटोटिक डिवीजन हुई है, तीन माइटोटिक डिवीजन होने के बाद प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बना जो कि डिप्लोइड है। डिप्लोइड मियोसिस वन के बाद दो हैप्लोइड बनते हैं जिसका नाम सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है। यही यही जो दो है स्पर्मेटोसाइट, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, आगे जाके मियोसिस टू करते हैं, चार सेल्स बना देते हैं जिनका नाम स्पर्मेटिड है, और स्पर्मेटिड से जाके आगे दो स्पर्म्स, सारे चार स्पर्म बन जाते हैं। ये स्पर्मेटिड से स्पर्म का बनना ये स्पर्मियोजेनेसिस कहलाता है, जिसमें स्पर्मेटिड से स्पर्म का चेंज होना, ये जो पूरा प्रोसेस स्पर्मेटोजेनेसिस है, पर इसका इसमें चेंज होना स्पर्मियोजेनेसिस है। स्पर्मेटिड की ये पहचान है, टेडपोल है, ये देख सकते हैं, सॉरी ओवल शेप है, अनडिफरेंशिएट है, ये आपके साथ इमेच्योर है। ये जो स्पर्म होते हैं टेडपोल शेप है, डिफरेंशिएट है और ये मैच्योर स्ट्रक्चर है। ये ओवरऑल आपका लेक्चर हुआ कंप्लीट। बाकी इंशाल्लाह जज़ाकल्लाह खैर, आगे सारे लेक्चर इस तरह आपके साथ शेयर होते जाएंगे। और आगे जो अपने दोस्त वगैरह उनके साथ नोट्स शेयर नहीं करने, अपने पास ही रखने, क्योंकि आपने ग्रुप ज्वाइन किया हुआ है तो अपने अपने तक ही रखना बेटा आपने। जज़ाकल्लाह खैर।